Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पोहे से बना हुआ बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी सा स्नैक। तो हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप भर के poha लिया है, इसे हम ऐड कर लेते हैं मिक्सर ग्राइंडर जार में और इसे दरदरा इस तरह से पीस कर रेडी कर लेंगे, जिस तरह से सूजी या रावा रहता है ना उस तरह से। उसके बाद इसे हम साइड में रख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो छोटे कच्चे आलू लिए, अच्छे से छीलकर मैंने इन्हें धो लिया है। अब इसे हम ग्रेट कर लेंगे। तो इसे हम डायरेक्टली पानी में ही ग्रेट करेंगे ताकि आलू जो है वो हमारे काले ना पड़े। तो देखिए सारे आलूओं को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया। अब इसे हम एक से दो पानी के साथ अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि इसमें बहुत ज़्यादा स्टार्च रहता है वो निकल जाए। तो यहाँ पर मैंने पानी चेंज कर लिया है। अब इसे हम अच्छे से निचोड़ कर एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे आलूओं को मैंने अच्छे से पानी निचोड़ करके निकाल लिया एक प्लेट में। तो इसे हम साइड में रख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर कढ़ाई चढ़ा ली है गैस पर। एक बड़ा चम्मच तेल ऐड कर लेंगे, एक छोटा चम्मच राई और एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे और अच्छे से क्रैक होने देंगे दोनों को। तो जैसे ही राई और जीरा तड़क जाए इसमें हम ऐड कर लेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च ले ली है। साथ में थोड़ा सा यानी कि आधा इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके ले लिया है। तो स्लो फ्लेम पर अच्छे से हम इससे भी सौटे कर लेंगे ताकि इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए। उसके बाद एक बड़ा चम्मच भर के यहाँ, यहाँ पर मैंने लिया है सफ़ेद तिल, बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा, स्नैक में ज़रूर ऐड करें। तो सारी चीज़ों को कुछ सेकंड्स के लिए हम अच्छे से भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए। उसके बाद इसमें हम पानी ऐड कर लेंगे। तो जिस कप से मैंने poha लिया था ना उसी कप से यहाँ पर मैं ढाई कप पानी ऐड कर रही हूँ। तो मेजरमेंट के लिए आप कोई भी कटोरी या कप सेट कर लें, सारा मेजरमेंट उसी के साथ करें। उसके बाद यहाँ पर एक बड़ा चम्मच भर के हम चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे। तो चिली फ्लेक्स मैंने तेल में इसलिए नहीं ऐड किया ताकि ये जल जाता है तो उसका कलर जो है वो काला पड़ जाता है। साथ ही में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लेंगे। और जैसे ही पानी हमारा थोड़ा सा गर्म हो जाए इसमें हम ग्रेट किए हुए आलू ऐड कर लेंगे। दो मिनट के लिए आलू को इसमें अच्छे से हम कुक होने देंगे। तो जैसे ही पानी में हमारा उबाल आ जाए इसमें हम poha ऐड कर लेंगे जो हमने ग्राइंड करके रेडी करके रखा हुआ था। तो poha ऐड करते हुए ना चलाते जाए ताकि इसमें लम्स ना पड़े। बहुत ही जल्दी इसमें लम्स या गुठली पड़ जाती हैं। गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखें जब तक poha अच्छे से इसमें घुल ना जाए तब तक। तो देखिए poha हमने इसमें मिला लिया।
अब इसमें हम दो चम्मच भर के बेसन ऐड करेंगे तो बेसन से एक तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाएगा, साथ ही इसमें बाइंडिंग भी बहुत ही बढ़िया आ जाएगी। और मिला लेंगे सारी चीज़ों को। स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से हमें इन्हें मिला करके पकने देना है ताकि पान, poha जो है बहुत जल्दी पानी एब्जॉर्ब करने लगता है। तो देखिए यहाँ पर poha ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया। अब इसे हम पकाएँगे तब तक कि, जब तक कि ये कढ़ाई को छोड़ने ना लगे तब तक हमें इसे पकाना है, अच्छे से कुक कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा मिक्स परफेक्टली कुक होकर के रेडी है, कढ़ाई को ये छोड़ने लगा है। अब गैस का फ्लेम बंद करके ना हम इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तक। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक थाली ले ली है, थाली को पलट लिया, थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं इसके ऊपर ताकि जब हम हम नाश्ते का मिक्स इसके ऊपर लगाए तो वो चिपके ना। तो देखिए थाली को मैंने अच्छे से तेल से ग्रीस कर लिया। उसके बाद हमने जो अपने नाश्ते का मिक्स बनाया हुआ है अच्छे से लगा लेते हैं। तो वैसे चिपकता तो नहीं है, फिर भी थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और अच्छे से ना फैला लेंगे इसे सारी थाली पर। तो ये मिक्स जो है हल्का हल्का गर्म है, एकदम से कम्प्लीटली ठंडा ना करें, हल्का गर्म ही रहने दें ताकि ये अच्छे से शेप ले सके। तो देखिए यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से इसे साइड से दबाते हुए स्क्वायर शेप दे रही हूँ। आप चाहो तो गोल भी रख सकते हो। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से मैंने इसे चौकोर शेप दे लिया। अब इसे हम छोड़ देंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए। तो यहाँ पर हो चुका है आधा घंटा। अब इसमें हम ना कट्स लगा लेंगे। तो कट्स लगाते टाइम ना चाकू में थोड़ा सा तेल लगा लें ताकि हल्का हल्का ये चिपकता है, या फिर आप चाकू को साफ़ करते जाएं ताकि काटने में कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से मैंने इसके स्क्वायर पीसेस कर लिए हैं। आप चाहो तो इन्हें इसी तरह भी फ्राई कर सकते हो, पर यहाँ पर मैं इनके ट्रायंगल्स बनाऊंगी, यानी कि स्क्वायर में तिरछा कट लगा करके इसके ट्रायंगल्स बना लूँगी। आप अपने मनपसंद का किसी भी शेप में इस नाश्ते को बना सकते हो। तो देखिए कितनी आसानी से ये निकल गया, चिपका बिल्कुल भी नहीं है। तो सारे नाश्ते को इसी तरह से हम कट्स लगा करके तैयार कर लेंगे। तो सारे नाश्ते को हम एक ट्रे में निकाल लेते हैं। उसके बाद हम तेल गरम कर लेंगे। तो यहाँ पर तेल को मैंने गरम कर लिया अच्छे से। अब एक एक करके हम अपने सारे पोहे के नाश्ते को इसमें ऐड करते जाएंगे और हाई फ्लेम पर ही हमें इसे फ्राई करना है अच्छे से गोल्डन क्रिस्पी होने तक। तो कुछ देर के लिए ना हम इसे छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से नीचे से क्रिस्प हो जाए, ताकि कड़छी पर ये चिपकेगा। अगर आप जल्दी से चला देंगे तो जल्दी बिल्कुल ना करें, कुछ सेकंड्स के लिए छोड़ दें। उसके बाद आराम से ये खुद ही ऊपर आ जाएंगे तेल में और अलटते पलटते इसे हम गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में।
हेल्दी तो ये है ही, ताकि हमने इसे पोहे से बनाए हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा नाश्ता फ्राई हो चुका है, इसे हम निकालेंगे तेल से बाहर। तो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पोहे का नाश्ता बन कर के तैयार है। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।